स्वागत है INVESTLEARN चैनल पे और मैं हूं आप सबका दोस्त सीए शुभम जैन। फ्रेंड, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबा दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आप देख ही रहे होंगे हम बेहतरीन वीडियोस डेली बेसिस पे डाल रहे हैं, वो आपके पास सबसे पहले आएंगी और आप हमारे प्यारे से परिवार का हिस्सा भी बन जाएंगे। फ्रेंड, आज का हमारा वीडियो rane holdings के ऊपर होने वाला है। फ्रेंड, ऑटो एंसिलरीज के अंदर जो राणे ग्रुप है वो बहुत ही बढ़िया काम करता है और rane holdings एक ग्रुप कंपनी है जो अपनी मतलब जितनी भी इसकी अम्ब्रेला कंपनीज है उसके अंदर इन्होंने होल्डिंग कर रखा है। अगर इसकी अम्ब्रेला कंपनीज बढ़ती हैं तो राणे ग्रुप बढ़ता है, नहीं तो राणे ग्रुप घटता है। फ्रेंड, इसने पिछले टाइम में बहुत ही बेहतरीन रिटर्न दिया था और वहीं आज इसका प्रॉफिट देखते हैं कि वो कैसा है, उसी के बेस पे हम जानेंगे क्या इसके अंदर हमें Investment करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। फ्रेंड, ये देखिए आज इसके रिजल्ट्स आए हैं। ट्रेलिंग 12 मंथ ईपीएस इसका 18.23 है, ट्रेलिंग 12 मंथ पी इसका 49 है और सेक्टर का पी इसका 38 है। तो फ्रेंड, अभी सेक्टर के हिसाब से देखें तो ये शेयर अभी ओवर वैल्यू लगता है और मार्केट कैपिटल बहुत ही छोटा है, 1300 करोड़ का है। बट फ्रेंड, इसके अंदर लेने के बाद आपको बेनिफिट क्या होता है कि इसने ना आगे Investment कर रखे हैं, वो मैं आपको इसके बैलेंस शीट के अंदर दिखाऊंगा। इनने अपने ग्रुप कंपनीज के अंदर Investment कर रखे हैं। मतलब आपको मैं अगर इसके अबाउट में पढ़वाऊँ तो ये कंपनी का कामकाज क्या है, उससे आपको बेहतरीन मतलब एक काम दो काज इस कंपनी से हो जाते हैं। राणे होल्डिंग कंपनी, होल्डिंग कंपनी है राणे ग्रुप की, ये ओन करती है ट्रेडमार्क इन राणे और प्रोवाइड करती है range of services to group company, जैसे एम्प्लॉय की training, development, investor services, business development, information. मतलब इन्हें अपनी ग्रुप कंपनीज के अंदर Investment कर रखा है। अब फ्रेंड देखते हैं कि इसके रिजल्ट्स आज के दिन हमें कैसे देखने को मिले हैं और फिर आपको हम डिटेल के अंदर बताएंगे कि हमें बाय करना है ये शेयर या नहीं बाय करना है। फ्रेंड, अगर ये देखिए इसकी सेल्स की बात करें, मैं अभी सितंबर 2022 की ही बात कर रहा हूँ, 879 करोड़ के इसके रिजल्ट्स आए हैं और वही लास्ट क्वार्टर के अंदर 817 करोड़ के थे और लास्ट ईयर इसके रिजल्ट 692 करोड़ के, तो 27% की इसने मतलब अपवर्ड दर्ज करी है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो मार्जिन था 6% था, वो भी 1% बढ़ गया है, जो कि काफ़ी पॉजिटिव है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो जो इनका नेट प्रॉफिट है वो 23 करोड़ हमें देखने को मिल रहा है और वही लास्ट ईयर लास्ट क्वार्टर के अंदर 21 करोड़ था और लास्ट ईयर हमें 17 करोड़ था। तो नेट प्रॉफिट के अंदर फ्रेंड सीधा सीधा हमें ये 20 30 25% का जंप हमें देखने को मिल रहा है। तो फ्रेंड रिजल्ट ओवरऑल हमें अच्छे देखने को मिल रहे हैं। और अगर लास्ट 10 साल की बात करें तो सेल्स 1575 करोड़ हुआ करती थी, वो आज बढ़कर 3161 करोड़ हो गई है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 11% से घटकर फ्रेंड 6% हो गया है। ये थोड़ा सा मतलब घातक कर देने वाला है। और फ्रेंड ये देखिए जो 95 करोड़ का प्रॉफिट है वो आज भी 42 करोड़ का प्रॉफिट है। बट फ्रेंड ये देखिए बीच में 116 करोड़ से 2020 के अंदर माइनस 10 करोड़ कंपनी लॉस के अंदर आ गई थी और उसके बाद फिर से लॉस के अंदर आ गई थी। वही इसके शेयर प्राइस के अंदर भी इम्पैक्ट दिखता है। ये देखिए फ्रेंड ये 2020 के अंदर 268 रुपीज़ पे शेयर आ गया था और ये देखिए फ्रेंड 9 अप्रैल 2018 को इस शेयर ने बेहतरीन रिटर्न दिए थे। हम न्यूज़ पे, पेपर में और न्यूज़ चैनल पे सुनते थे, हर जगह राणे होल्डिंग ही नाम चलता था। फ्रेंड ये देखिए शेयर ने मतलब कितने बेहतरीन रिटर्न दिए थे। कोई शेयर अगर 526 से सीधा 2700 2800 रुपये चले जाए तो उसके तो बेहतरीन रिटर्न्स होंगे ही। और फ्रेंड अब आगे आने वाले टाइम में बेहतरीन रिटर्न्स देगा या नहीं देगा वो भी हम सारी चीज़ डिस्कस कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड ये शेयर अभी टू सिक्सटी थ्री रुपीज़ चार सौ रुपये का ये शेयर चल रहा है और अब इसके अंदर बेहतरीन रिटर्न्स को ये तैयार हो चुका है। बेहतरीन रिटर्न्स को कैसे तैयार हो चुका है? कंपाउंडेड सेल ग्रोथ का दस साल का चार परसेंट और ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ का चौबीस परसेंट है। तो कंपनी के अंदर हाल ही के अंदर अभी तेजी आ रही है और कंपनी लॉस से प्रॉफिट में आई है। और फ्रेंड ये देखिए इसके अगर क्वार्टर देखिए मार्च 2022 के अंदर भी तेरह करोड़ का लॉस था, अब इसका प्रॉफिट और लगातार दूसरा क्वार्टर इसका प्रॉफिट के अंदर देखने को मिल रहा है। अदरवाइज ये फ्रेंड कंपनी लॉस के अंदर ही चल रही थी। और तो स्टॉक प्राइस ये यार इसका एक साल के अंदर 51% का भी इसलिए हो गया और लास्ट दस साल के अंदर 16% का इसने रिटर्न दिया है। अगर बैलेंस शीट की बात करें तो फ्रेंड देखिए 2500 करोड़ का इसका बैलेंस शीट है, जिसके अंदर बोरिंग्स की बात करें तो फ्रेंड बोरिंग जिसके अंदर लॉन्ग टर्म बोरिंग इस क्वार्टर के अंदर अभी नहीं देखने को मिल रहा है और शॉर्ट टर्म बोरिंग भी हमें अभी नहीं देखने को मिल रहा है। और अभी इन्होंने फ्रेंड मतलब पोस्ट नहीं हुआ होगा तो ये 2500 करोड़ का है क्योंकि अदर लाइबिलिटीज़ के अंदर ये 944 करोड़ आ रहा है। और अगर इसका फिक्स्ड एसेट का बात करें तो फिक्स्ड एसेट फ्रेंड इसका 846 करोड़ का हमें फिक्स्ड एसेट देखने को मिल जाता है। 362 करोड़ का Investment है, इन्वेंट्रीज 450 करोड़ और कैश इक्विवेलेंट कंपनी के पास 30 करोड़ है। तो बैलेंस शीट बहुत ज़्यादा खास नहीं है। नेट कैश फ्लो भी कंपनी का 34 माइनस में है, वर्किंग कैपिटल डेज 60 है। और शेयर होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर के पास 46% शेयर होल्डिंग है। बाकी ये देखिए फ्रेंड जो डीआई है इसका 2019 के अंदर 18% का स्टेक था, वो अब बिल्कुल जीरो हो चुका है। मतलब जो प्रमोटर अब म्यूचुअल फंड तो इसके अंदर बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है। और बात करें तो ये इनका बट बाकी पब्लिक ने इनका जो सारा है वो 50%, 51% जो प्रमोटर से ज़्यादा शेयर होल्डिंग बाकी पब्लिक के पास देखने को इन लोगों की मिल जाती है। फ्रेंड देखिए अब रिजल्ट तो अच्छे हैं, कंपनी ने दमदार रिटर्न अभी 2-3 सालों में नहीं दिखाया, बट शेयर अट्ठाईस सौ रुपये गया था। तो फ्रेंड इसका जो हर्डल है, पहला हर्डल जो है वो ये शेयर क्रॉस कर चुका है, जो एट फोर्टी सेवन रुपीज़ इसका जो हर्डल था वो ये शेयर क्रॉस कर चुका है। तो अगर ये एट फोर्टी सेवन के ऊपर बना रहता है तो आप इस शेयर को बाय कर सकते हैं। और अभी जो इसके पहले टारगेट हैं वो फ्रेंड नाइन सेवेंटी रुपीज़ के पहले टारगेट इसके हमें देखने को मिल सकते हैं बहुत जल्दी। बस डिपेंड करता है ये बाजार रिजल्ट कैसे लेगा, क्योंकि फ्रेंड जो लॉस वाली कंपनीज होती है और म्यूचुअल फंड इसके अंदर निकल गया है तो उस कंपनी के साथ थोड़ा कॉशियस ही रहना पड़ता है। बट फ्रेंड म्यूचुअल फंड अगर कोई कंपनी दोबारा अच्छा परफॉर्म करने लगते हैं, म्यूचुअल फंड जितनी तेजी से जाते हैं उतनी तेजी से कंपनीज के अंदर इन्वेस्ट भी कर देते हैं।
तो फ्रेंड ये एट फोर्टी सेवन रुपीज़ का, हमें ये एट फोर्टी सेवन रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगाना है और जो हमें पहला टारगेट है वो नौ सौ सत्तर रुपये का देखने को मिल सकता है। जब ये नौ सौ सत्तर क्रॉस कर जाए और नौ साठ रुपये की ये रैली दे दे, तभी आपको ये बाय करना, नहीं तो आपको बाय नहीं करना क्योंकि काफ़ी रिस्की शेयर है और रिजल्ट्स अच्छे हैं। बट जैसे ये नौ सौ सत्तर अगर हो जाए तो फिर आपको इसके अंदर बारह सौ पाँच रुपये के टारगेट देखने को मिल सकते हैं और ये पहले टारगेट है फ्रेंड। फिर उसके बाद कोई खास हर्डल नहीं दिखती है। फिर उसके बाद जैसे ही इसका नेक्स्ट क्वार्टर के रिजल्ट आएंगे, अगर वो अच्छे आएंगे तो ये फिर अपने पुराने वापस लेवल्स पे आ सकता है। तो friend thank you for watching this video till the end. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो फ्रेंड हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा और rane holdings में क्या आपकी शेयर होल्डिंग पहले से है या कभी आप इसमें इतने ओवर लेवल्स में फंसे हैं, अगर फंसे हैं तो आपके पास कितने शेयर हैं और कितनी क्वांटिटी में है। तो thank you friend, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी बेहतरीन शेयर के एनालिसिस के साथ।